नमस्कार, मैं हूं लीला। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे वर्ष 2020 में Kartik Purnima Kab Hai। अब शुरू करते हैं। Kartik Purnima के दिन स्नान और दान को अधिक महत्व दिया जाता है। इस दिन किसी भी पवित्र नदी में स्नान करने से मनुष्य के सभी पाप धुल जाते हैं। Kartik Purnima पर दीपदान को भी विशेष महत्व दिया जाता है। माना जाता है कि इस दिन दीपदान करने से सभी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो चलिए जानते हैं Kartik Purnima 2020 में कब है, शुभ मुहूर्त क्या है, Kartik Purnima का महत्व क्या है, पूजा विधि और कथा क्या है। अब शुरू करते हैं। Kartik Purnima वर्ष 2020 में 3 नवंबर 2020 दिन सोमवार को है। अब बात करेंगे पूर्णिमा तिथि कब शुरू होगी और कब समाप्त होगी। पूर्णिमा तिथि शुरू होगी 29 नवंबर 2020 को रात बारह बजकर सैंतालीस मिनट पर। पूर्णिमा तिथि समाप्त होगी 3 नवंबर 2020 को रात दो बजकर उनाहठ मिनट पर। Kartik Purnima का महत्व। हिंदू धर्म में Kartik Purnima को बहुत अधिक महत्व दिया जाता है। पुराणों के अनुसार इस दिन भगवान शिव ने त्रिपुरा नाम के राक्षस को मारा था। इसकी वजह से इस पूर्णिमा का नाम त्रिपुरी पूर्णिमा भी है। इसके अलावा इस दिन गंगा स्नान को बहुत महत्व दिया जाता है, इसलिए Kartik Purnima को गंगा स्नान के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन गंगा जी में डुबकी मारने से मनुष्य के सभी पाप धुल जाते हैं। Kartik Purnima के दिन दीपदान का भी विशेष महत्व है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन दिया गया दान स्वर्ग में सुरक्षित रखा जाता है और मृत्यु के बाद इस दान के फल की प्राप्ति उसे स्वर्गलोक में होती है। इस दिन भगवान शिव के दर्शन करना बहुत ही शुभ माना जाता है। इसके साथ Kartik Purnima पर गाय का बछड़ा दान करने से करने को भी बहुत शुभ माना जाता है। ऐसा करने से भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त होती है। अब बात करेंगे Kartik Purnima पूजा विधि के बारे में। Kartik Purnima के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठें। Kartik Purnima के दिन स्नान आदि कर स्वच्छ हो स्वच्छ वस्त्र धारण करें। Kartik Purnima के दिन स्नान के बाद सूर्य देव को जल अर्पित करें। Kartik Purnima के दिन संभव हो तो स्नान गंगा जमुना आदि पवित्र नदियों में करें। Kartik Purnima के दिन यदि नदियों तक जाने में असमर्थ हो तो घर में ही गंगा जल या स्वच्छ जल से नहाकर पूजन करें। Kartik Purnima के दिन प्रयास करें कि सूर्य देव को अर्पित करने वाले जल में लाल रंग का फूल, गुड़ और चावल थोड़ी मात्रा में मिलाएं। Kartik Purnima के दिन घर के मुख्य द्वार पर आम के पत्तों से बना तोरण यानी बंधनवार लगाएं। Kartik Purnima की शाम सरसों का तेल, काले तिल और काले वस्त्र किसी गरीब या जरूरतमंद को अवश्य दान करें। Kartik Purnima के दिन साथ तुलसी के पौधे के पास दीप अवश्य जलाएं।
kartik Purnima के दिन पूजन के बाद तुलसी जी की परिक्रमा करें। परिक्रमा की संख्या एक, तीन, पाँच, सात या ग्यारह होनी चाहिए। इस दिन योग्य ब्राह्मण को दान देने से धन धान्य से लाभ मिलता है। kartik Purnima के दिन भगवान शिव के साथ ही भगवान विष्णु की पूजा अवश्य करें। kartik Purnima के दिन जातक अपने चातुर्मास के व्रत का भी समापन कर सकते हैं। kartik Purnima के दिन व्रत का समापन ही देवी तुलसी, भगवान शिव और भगवान विष्णु के पूजन के बाद ही करें। kartik Purnima के दिन पूजन होने के बाद अंत में चंद्रमा की छह कृतिकाओं का पूजन करना भी लाभदायी होता है। kartik Purnima की कथा। प्राचीन कथा के अनुसार बताया जाता है कि त्रिपुरासुर नाम के एक राक्षस ने कठोर तप किया। उस राक्षस की तपस्या दिन प्रतिदिन कठोर होती जा रही थी। त्रिपुरासुर का इतना कठोर तप देख सभी जीव जंतु, जड़ चेतन और देवगण भयभीत होने लगे, क्योंकि सबको डर था कि तप पूर्ण होने पर वो ना जाने क्या भयानक वरदान मांग लेगा। इसलिए देवताओं ने त्रिपुरासुर के तप को भंग करने की युक्ति बनाई। तपस्या भंग करने के लिए देवगणों ने स्वर्ग की अप्सराओं का सहारा लेना चाहा। अप्सराओं ने त्रिपुरासुर के तप को भंग करने का प्रयास किया, लेकिन सफल न हो पाई। जब त्रिपुरासुर की तपस्या पूर्ण हुई तो वरदान देने के लिए ब्रह्मा जी प्रकट हुए और वरदान मांगने को कहा। वरदान में त्रिपुरासुर ने ब्रह्मा जी से मांगा कि ना मुझे किस, ना मुझे किसी देवता के हाथ से मरूं और ना ही किसी मनुष्य के हाथ से। कठिन तपस्या के फलस्वरूप ब्रह्मा जी को तथास्तु कहना पड़ा। वरदान मिलने के बाद त्रिपुरासुर निडर हो देवताओं और मनुष्य पर अत्याचार करने लगा। पृथ्वी पर चारों ओर उसके प्रति मनुष्यों और देवताओं में डर उत्पन्न हो गया। सभी देवताओं ने भगवान शिव से प्रार्थना की कि वो उस राक्षस से उनकी रक्षा करें। त्रिपुरासुर भी अहंकारवश कैलाश की ओर बढ़ चला। पहुंचकर भगवान शिव से युद्ध किया। यह युद्ध सालों चला। अंत में भगवान शिव ने युद्ध में त्रिपुरासुर को हरा संसार को उस पापी के भय से मुक्त किया। अब बात करेंगे दान, हवन और दीपदान का शुभ समय। सुबह छः बजकर अठवंजा मिनट से सुबह आठ बजकर चौदह मिनट तक का है। सुबह नौ बजकर बत्तीस मिनट से सुबह दस बजकर इक्वंजा मिनट तक का है। दोपहर एक बजकर उनतीस मिनट से दोपहर दो बजकर छियालीस मिनट तक का है। उनतीस नवंबर की रात्रि में पूर्णिमा तिथि लगने के कारण तीन नवंबर को दान स्नान किया जाएगा। लगी हो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.